Sir. Thank you so much.
Thank you thank you thank you thank you thank you everybody thank you thank you मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि सुबह से आप तो करीबन मुझे लगता कोई लोग तो शाम को कल रात से निकले होंगे यहाँ कलकत्ता नजरुल मंच में पहुँचने के लिए। कई लोग सुबह में निकले होंगे, कई दस बजे निकले होंगे। यानी कि आज पूरे दिन और आज करीबन साढ़े छह बजे होने के लिए आ रहा है। इतना उत्साह, इतना उमंग जो आपके अंदर भीतर में है ना, वो आपको 110 परसेंट सक्सेस करके ही रहेगा। ये संभव इसीलिए हुआ है क्योंकि हमने जो मिशन देखा है, इसलिए हमने संभव हुआ है। बाकी एज ए प्रैक्टिकली ह्यूमन जो हमारा माइंड रहता है, उनकी कैपेसिटी ज़्यादा से ज़्यादा 40 मिनट की रहती है। कितनी? 40 मिनट। या 40 मिनट को हम कुछ एंजॉय कर सकते हैं, या किसी को सुन सकते हैं, या कुछ चीज़ हम देख सकते हैं। 40 मिनट से ज़्यादा नहीं रहती है। जो पिक्चर भी रहते हैं वो भी दो घंटा, ढाई घंटा होता है, लेकिन बीच में भी इंटरवल होता है। लेकिन आज 12 बजे से ये हॉल में अभी साढ़े छह बज गए हैं, फिर भी आप लोग वही उत्साह, वही उमंग के साथ बैठे हुए हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ कि ये हमारा healthy India mission, wealthy India mission, organic India mission हमारा साकार होने के लिए जा रहा है। कई लोग क्या बोलते हैं कि कहीं उत्साह में आके बोल देते हैं कि यस मुझे बनना है, मुझे बनना है, लेकिन इसके पीछे क्या नौछावर करना पड़ता है, इसके पीछे कितना हमें वर्क करना पड़ता है, इसके पीछे हमें कैसी सोच रखनी पड़ती है, ये सब चीज होती है ना, तो ही हम डायमंड बन सकते हैं। बाकी जो हमारे पास सोच नहीं रहती है, हमारे पास कार्य शक्ति नहीं रहती है, तो हम डायमंड नहीं बन सकते हैं। तो मैं फिर से आपको पूछना चाहता हूँ, क्या आप, आप डायमंड बनना चाहते हैं? क्या आप डायमंड बनना चाहते हैं? तो चलो अभी मैं आपकी जर्नी की तरफ में ले जाता हूँ, डायमंड बनने की जर्नी के लिए। बहुत आसान तरीका है डायमंड बनने का, बहुत आसान तरीका है कि सपोज इतना आसान, इतना आसान कि आपको कुछ ऐसा बोले कि भाई आप एबीसीडी बोल दो, A B C D E F G, तो आप सब बोल सकते हैं ना? हाँ ठीक है, छोटे बच्चे होते हैं तो अभी वो भी बोल देते हैं, लेकिन बहुत छोटे होते हैं तो वो कभी-कभी स्कूल पे या केजी में या वगैरह में नहीं गए हैं तो नहीं बोल सकते हैं। लेकिन आपको तो सबको एबीसीडी आती है, बहुत इजी तरीके आप बोल सकते हो। बस सेम ये डायमंड बनना एकदम इजी थिंग है।
इसके लिए आपको तीन चीजें याद रखनी पड़ेगी। कितनी? जो ये तीन चीज किसी ने भी अपना ली ना, वो डायमंड तो क्या, हमारा फर्स्ट क्राउन एम्बेसडर के सेवन क्राउन एम्बेसडर के तो वो भी कुछ नहीं है। वो आदमी दुनिया में इतना सफल, इतना ऊंचा पहुंचेगा कि उनके ऊपर किताबें लिखे जाएगी, इतना ऊपर पहुंच सकता है। ये तीन चीज जो आप ध्यान में रख दो ना तो, पर ये तीन चीज कोई लोग करते नहीं है। मैं तो पालन करता ही हूं, मैं पालन करता हूं, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि आप अपनी जिंदगी में नीतिमत्ता, प्रामाणिकता और धर्म, आप कोई भी धर्म से बिलोंग करते हो, चाहे आप हिंदुइज्म में बिलोंग करते हो, मुस्लिम में बिलोंग करते हो, क्रिश्चियनिटी में बिलोंग्स करते हो, बुद्धिज्म में बिलोंग्स करते हो, ये पूरे यूनिवर्स में, ये पूरे बाहर, ये पूरे वर्ल्ड में जितने भी धर्म है, आप कोई भी धर्म को आप फॉलो कर रहे हैं तो वो धर्म की मैं वो बात कर रहा हूं। पहला मैंने किया है नीतिमत्ता, प्रिंसिपल। हमारा प्रिंसिपल एकदम परफेक्ट होना चाहिए, नीतिमत्ता हमारी प्रमाणिक होनी चाहिए, और ऑनेस्टी यानी कि हमारी वफादारी होनी चाहिए टुवर्ड्स द गोल, जो हम जो बनने के लिए जा रहे हैं इसे, और जो बनने के लिए डायमंड बनने के लिए हम जा रहे हैं उसमें हमारा धर्म भी होना चाहिए। जो धर्म होता है ना, तो आप कभी गलत काम नहीं करोगे। कभी कोई भी धर्म ले लो, क्या हमें गलत काम करने के लिए सिखाते हैं? हैं? धर्म क्या सिखाता है? नेक काम करो, वही सिखाता है ना। तो आप अपने प्रोफेशन में धर्म लगा दोगे ना, तो आपको भी डर लगेगा कि सपोज आप कुछ गलत काम करने के लिए जा रहे हो ना, वो अंदर से आपका जो कॉन्शियस होगा ना, वो बाइट करेगा आपको। अंदर की जो आपकी आत्मा है ना, आत्मा आपकी दुभाएगी। और जिन लोगों ने हम सब बहुत फेमस, बहुत रिच, बहुत सफल लोग, बहुत सक्सेस लोग पूरे दुनिया में जिसके ऊपर बुक लिखी गई है या सब लोग हम जानते हैं, उसकी जीवन चरित्र में एक ही चीज जो प्रायोरिटी बेस पे जो रहती है ना, आप कोई भी ले लीजिए, गांधी जी को ले लीजिए, धीरूभाई अंबानी को भी ले लीजिए, या कोई भी स्पोर्ट्समैन को ले लीजिए जिसने सात सात गोल्ड मेडल ओलंपिक्स में जीते हुए हैं, या आप ले लीजिए हमारे सचिन तेंदुलकर को भी, जिन लोगों ने भी सफलता प्राप्त की है ना, उन लोगों ने धर्म है ना, पहली प्रायोरिटी उसने धर्म को दी है। क्योंकि धर्म कभी बेईमा, बेईमानी नहीं सिखाता है। तो आपका जो कार्य करने के लिए आप जा रहे हो ना, इसमें कभी बेईमान या बेईमान आपकी सोच भी नहीं आ सकती है, धर्म को जो साथ में रखोगे तो। दूसरी बात रही नीतिमत्ता और प्रामाणिकता। काम के प्रति प्रामाणिक भी होना चाहिए। लेकिन एक बात मैं आपको कहना चाहता हूं, आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने ये लॉ ऑफ अट्रैक्शंस के बारे में सुना होगा। कितने लोगों ने सुना है लॉ ऑफ अट्रैक्शंस? यस, बहुत सारे लोगों ने लॉ ऑफ अट्रैक्शंस के बारे में सुना है। ये लॉ ऑफ अट्रैक्शंस क्या होता है कि जब जिसको चाहते हैं, हमारा सपोज कि हम हमारी हेल्थ को चाहते हैं, हमारे शरीर स्वस्थ को चाहते हैं, तो वो चीज हमें मिलना शुरुआत हो जाती है, हमारा हेल्थ अच्छा हो जाना शुरू हो जाता है। हम सपोज के कोई रिलेशंस में है, कहीं रिलेशंस हमारा खराब हो रहा है, लेकिन सही दिल से उसको हम सोचे कि नहीं मेरा रिलेशंस अच्छा हो रहा है, अच्छा हो रहा है, अच्छा हो रहा है, अच्छा होगा, अच्छा होगा, अच्छा होगा, तो 110% वो आपका रिलेशन से वो अच्छा होता ही जाएगा, अच्छा होता ही जाएगा। सिंपल में सब लोग समझ जाएंगे। हम कितने लोग यहाँ एफएम रेडियो सुनते हैं? एफएम सब लोग सुनते हैं, लेकिन एफएम के बारे में, रेडियो के बारे में मालूम तो रहता ही है ना, है? तो कहीं हम 91 एफएम लगाते हैं तो उसमें से गाने आना शुरू हो जाते हैं। 92 एफएम होता है, 93 एफएम होता है, 98 एफएम होता है, 101 एफएम हो रहता है। इसी तरह से एफएम रहते हैं ना सब बहुत रेडियो। तो ये क्या है? वो फ्रीक्वेंसी है, 97 है, वो उनकी फ्रीक्वेंसी है कि रेडियो मिर्ची सुनना है, मिर्ची सुनना है तो 97 कीजिए, तो 97 की फ्रीक्वेंसी रेडियो मिर्ची की है, वो आपके रेडियो में गाना सुनाएगी और आपको आनंदित रखेगी। वैसे ही 98 करो तो दूसरा कोई रेडियो स्टेशन आ जाता है, 94 करो तो कोई दूसरा रेडियो स्टेशन आ जाता है, ऐसी तरह से आ जाता है ना। तो ये किस कैसे संभव हो सकता है कि हम तो यहां रेडियो लेके बैठे हैं, तरंगे वेव्स वहां से छोड़ रहे हैं, हमारे से 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, 100 किलोमीटर दूर से वहां से वेव्स छोड़ रहे हैं, और वेव्स की एक तीव्रता रहती है, तो हमारा जो रेडियो का एंटेना है उसको एक्सेप्ट करते हैं, और जो उनकी जो लैंग्वेज जो रहती है, यानी कि वेव्स की भी एक लैंग्वेज रहती है, जीरो वन जीरो वन, जो जो हमारे जो कंप्यूटर में हम लगाते हैं ना, जो जो यानी कि सी सी प्लस वगैरह लैंग्वेज रहती है ना सब, राइट, इसी तरह से उनकी भी एक लैंग्वेज होती है। तो रेडियो में वो गायन गाना हम जो सुन सकते हैं, जैसी हमने फ्रीक्वेंसी रखी ऐसा स्टेशन हमारे पास आएगा। ये समझ में आ गया?
अभी जो ये 95 परसेंटेज लोगों ने जो जोश से साथ बोला था ना, यस मैं डायमंड बनने के लिए जा रहा हूं, कि मैं डायमंड बनना चाहता हूं, ये उसके लिए अभी ये चीज मैं बताता हूं कि अभी बताई नहीं ताली शुरू, बताई नहीं ताली शुरू। जय बेन मोहन, जय बेन मोहन, दिल से बेन मोहन। अभी बात मेरी सुनिए कि हम क्या करते हैं अक्सर 97 सुनते नहीं मजा आया 98 पे चले गए, 98 पे नहीं मजा आया 101 पे चले गए, वहां से मजा नहीं आया 92 में चले गए। बार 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 हम चेंज करते ही रहते हैं और कोई भी गाना रहता है, कोई भी चीज रहती है, वो हमें आनंद में नहीं रखती है। और वैसे भी हमारे शरीर में भी ऐसा ही होता है, ये लॉ ऑफ अट्रैक्शंस में कि आप जितनी फ्रीक्वेंसी से अपना सेटअप करोगे, ब्रेन को आप सेटअप करोगे कि यस मुझे डायमंड बनना है, मुझे डायमंड बनना है, मुझे डायमंड बनना है, तो आपका लॉ ऑफ एक्शन होता है ना, जो कार्य करने का, वो जागृत अवस्था में आ जाता है। तो आपका ब्रेन, आपका माइंड, आपका साउल, आपके करोड़ों सेल्स, आपकी धमनियां, आपकी वेन्स, आपकी किडनी, आपका हार्ट, आपका लीवर, आपका बोन, आपके बाल, आपके रग रग में वो डायमंड बनने के लिए वो आपको यूनिवर्स से आपको एनर्जी देना शुरू हो जाते हैं। यानी कि हम फिजिकल, फिजिकल यानी कि जो आदमी जिंदा है या कोई भी चीज, इसको फिजिकल, ये फूल को भी फिजिकल कह सकते हैं। लेकिन नॉन फिजिकल, नॉन फिजिकल क्या है? नॉन फिजिकल जो हम सोच रहे हैं ना, जो हम सोचते हैं, it called a non physical. क्योंकि हमने सोच रखी कि यस मुझे डायमंड बनना है, पर ऐसे नहीं खाली दिमाग से, अनकॉन्शियस को भी पता होना चाहिए। हमारे दिमाग दो प्रकार के होते हैं, कॉन्शियस और अनकॉन्शियस। अनकॉन्शियस को भी पता होना चाहिए कि मुझे डायमंड बनना है। साथ साथ में हमारी जो आत्मा रहती है ना, आत्मा जिसे हम सॉल्व करते हैं, उनको भी मालूम होना चाहिए। वो भी एक सुर में बात करने चाहिए कि नहीं मुझे भी डायमंड बनना है। सोल भी वो बात में करना चाहिए। हमारे हजारों रोम रोम जो सेल्स है ना, वो भी एक चीज में बात करना चाहिए कि यस मुझे डायमंड बनना ही है। तो जो ये प्रोडक्ट है, हिंदुस्तान तो नहीं, जितने भी जीवित लोग हैं, आदमी भी नहीं, मैं तो जानवर की भी बात करता हूं, चार पैरों से जो चलते हैं ना, उसको भी वो काम में आएगी।
आदमी को तो काम तो आएगी, सबको काम आएगी। और वो प्रोडक्ट का नाम है नॉर्मोलिव। वो प्रोडक्ट का नाम है नॉर्मोलिव। अरे वो दीजिए, वो थोड़ा सा सभी को देखे, बजाइए बजाइए, जो ये नॉर्मोलिव है। Thank you, thank you. या sit down, sit down, sit down. Thank you, thank you very much. बहुत ही डायबिटिक में क्या होता है कि ब्लड शुगर ब्लड में शुगर बढ़ जाता है, तो हम जो दवाई लेते हैं तो शुगर कम रहती है या किसी को कम नहीं रहती है। लेकिन हम शुगर कम करने की बात नहीं कर रहे हैं यहां। ये सुनिए, शुगर में कम करने की बात नहीं कर रहा हूं, वो तो आपको हर टाइम कंट्रोल में ही रखनी पड़ती है दवाइयों से। मैं तो उसका निर्मूलन बोल रहा हूं, मैं डायबिटिक का, कि नॉट इवन ए डायबिटिक, उनके लिए ब्लड शुगर नहीं कम करेंगे हम, पूरे जड़ मूल से डायबिटीज को हम उठा के फेंक देंगे। वो ट्वेंटी नाइन्थ मई को हम डिक्लेयर करेंगे। उसके साथ साथ भी बहुत सारी बीजी चार प्रोडक्ट भी, यानी कि डायबिटिक रिवर्सल, डायबिटिक जड़ मूल से नाबूद वो प्रोडक्ट, और उसके साथ साथ दूसरी चार प्रोडक्ट, यानी कि टोटल पांच प्रोडक्ट ट्वेंटी नाइन्थ मई को हम लॉन्च करेंगे। आप में से भाग्यशाली रहेंगे, कौन से स्टेट भाग्यशाली रहेगा वो आपको डिसाइड करना है, आपको हमें प्रपोजल देना है। Right? Are you now excited? Excited? Frequency लगा दी डायमंड पे, फ्रीक्वेंसी लगा दी डायमंड पे। आपका दिमाग, आपका अनकॉन्शियस, आपका दिल, आपका यकृत, आपका लीवर, आपका हार्ट, आपका हजारों सेल एक ही गति में है, एक ही लाइन में है, लेफ्ट राइट कहीं जगह पे नहीं है। वो जो जाएंगे तो आप जाने भी नहीं दोगे, जाने दोगे, एक ही लेवल पे रखोगे। 110% भगवान भी आज हमें ऊपर से आशीर्वाद दे रहा है। Thank you, thank you very much. जय बेनमोल, जय जय बेनमोल, थैंक यू।